गुड मॉर्निंग बच्चों, आज है 22 अगस्त 2020 और आज हम जा रहे हैं सॉल्व करने worksheet नंबर 21। आज का सब्जेक्ट है हमारा सामाजिक विज्ञान यानी कि सोशल Study. आज का सब्जेक्ट क्या है? Social study. सभी बच्चों को ऊपर विद्यार्थी के नाम में अपना नाम और शिक्षक का नाम में अपने क्लास टीचर का नाम जरूर लिखना है। चलिए देखते हैं आज का टॉपिक क्या है। आज का टॉपिक है लोकतंत्र का बृहत्तर अर्थ। ठीक है, हमने इससे पहले भी लोकतंत्र पढ़ा था। इससे पहले worksheet हमारी थी लोकतंत्र ही क्यों, और अब हम पढ़ने जा रहे हैं लोकतंत्र का बृहत्तर अर्थ। पहले हम अपना टॉपिक डिस्कस करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करेंगे और उसके बाद मैं आपको इसके आंसर्स प्रोवाइड करवाऊंगी। हम वीडियो के एंड में आंसर्स को डिस्कस भी करेंगे और आपको आंसर्स प्रोवाइड भी किए जाएंगे। अगर किसी बच्चे को कोई डाउट या कंफ्यूजन होगा तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकता है। वीडियो के एंड में आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर रिटर्न में दिए जाएंगे। चलिए हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक। हमने इस अध्याय में लोकतंत्र की हमने इस अध्याय में लोकतंत्र को उसकी विशेषताओं या गुणों की पहचान करते हुए समझने का प्रयास किया और यह निष्कर्ष निकाला कि जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि वाला प्रतिनिधित्व वाला शासन लोकतंत्र कहलाता है। तो ये आप समझ गए, ये हमने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था कि जनता के द्वारा जो प्रतिनिधि चला चुना जाता है और जनता के लिए कार्य करता है वो लोकतंत्र शासन कहलाता है। हम जिन देशों हम जिन देशों में लोकतंत्र होने की बात करते हैं वहाँ सभी लोग शासन नहीं चलाते, बल्कि लोगों की तरफ से बहुमत को फैसले लेने का अधिकार होता है। बहुमत का शासन भी चुने हुए प्रतिनिधियों के माध्यम से होता है। ठीक है, यानी कि कैसे होता है, सबसे पहले जनता अपने बहुमत के द्वारा, अपनी वोटिंग राइट के द्वारा बहुमत से अपने लिए प्रतिनिधि चुनती है और जो कई सारे प्रतिनिधि चुने जाते हैं वो जनता के लिए कार्य करते हैं और उनके द्वारा जो फैसले होते हैं वो भी बहुमत से ही लिए जाते हैं। ठीक है, आगे है प्रतिनिधियों के द्वारा ही शासन क्यों, जितने भी प्रतिनिधि होते हैं उन्हीं के द्वारा शासन क्यों किया जाता है। आधुनिक लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में बहुत अधिक लोग होने के कारण सबको एक साथ बैठाकर सामूहिक फैसला कर पाना संभव नहीं हो सकता। ठीक है, ऐसा क्यों नहीं हो सकता? क्या ऐसा हो सकता है कि हम सभी पूरे देश के लोग एक साथ इकट्ठे हो जाएं और हम सब लोग मिलकर देश के लिए कोई फैसला ले पाएं? नहीं, ऐसा संभव नहीं हो सकता। ठीक है, अगर ऐसा प्रयास भी किया जाए तो भी हर एक नागरिक के पास हर फैसले में भाग लेने का समय, इच्छा या योग्यता का कौशल नहीं होता। ठीक है, अगर हम ये सोचें कि हम इंडिविजुअली हर पर्सन हमारे देश के लिए कोई भी डिसीजन ले सकता है, तो ऐसा नहीं है। अगर हम सोचें कि पूरे देश के लोगों से ओपिनियन लिया जाए, सबको इकट्ठा किया जाए और उसके बाद कोई डिसीजन लिया जाए, तो ये भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कोई इंटरेस्टेड ही नहीं होगा अपना डिसीजन देने के लिए, कोई कैपेबल नहीं होगा, आ, मतलब किसी के अंदर इतनी क्षमता नहीं होगी, ठीक है, किसी की इच्छा नहीं होगी, किसी के पास समय नहीं होगा, तो इसलिए ये भी संभव नहीं है। आगे देख लेते हैं विभिन्न स्तरों पर लोकतंत्र। लोकतंत्र अलग-अलग स्तर पे अलग-अलग होता है। कैसे? परिवार में प्रमुख फैसले घर का मुखिया अकेला लेता है या सभी सदस्य मिलकर लेते हैं। अब आप सोचिए कि क्या घर में सभी लोग फैसले ले, लेते हैं? अगर आपके घर में भाई अपना डिसीजन लेगा, बहन अपना डिसीजन लेगी, मम्मी अपना डिसीजन लेगी, पापा अपना डिसीजन लेंगे, तो क्या लोग एक दूसरे की बात सुनेंगे, समझेंगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। इसीलिए घर में परिवार का कोई एक सदस्य होता है जो सबसे बड़ा होता है और जो सारे फैसले लेता है। अगर हर किसी को फैसले लेने की पावर मिल जाएगी तो परिवार साथ में मिलकर नहीं रह पाएगा, ठीक है। दूसरा देखिए, कक्षा में एक शिक्षक द्वारा बच्चों को सवाल पूछने या अपनी बात बोलने की इजाजत ना देना। अगर क्लास में टीचर किसी बच्चे को सवाल पूछने ही ना दे, किसी को परमिशन ही ना दे सवाल पूछने का, तो क्या बच्चे सेटिस्फाई रहेंगे? नहीं, ठीक है। क्लास में डिसीजन टीचर लेती है, पर किसके बिहाफ पे लेती है? बच्चों के बिहाफ पे लेती है। पहले बच्चे अपने ओपिनियंस देते हैं, अपने सवाल पूछते हैं, उसके बिहाफ पे टीचर आपको आंसर करती है और आपके लिए कोई भी डिसीजन लेती है। यानी कि जनता को बोलने का अधिकार होना चाहिए, अपने राइट्स पता होने चाहिए, लेकिन हर पर्सन इंडिविजुअली डिसीजन नहीं ले सकता, ठीक है। एक नेता और उसके परिवार के लोगों के द्वारा ही किसी एक पार्टी के सारे फैसले लेना, क्या ऐसा संभव है कि एक ही नेता सारे डिसीजन ले सके? नहीं, क्योंकि अगर एक नेता या उसका परिवार देश के लिए डिसीजन लेगा तो वो कैसे डिसीजन लेगा? सिर्फ अपने फायदे वाले डिसीजन लेगा। इसीलिए हमारे द्वारा जो प्रतिनिधि चुने जाते हैं वो सभी मिलकर फैसले लेते हैं। हमारे द्वारा चुना गया कोई एक प्रतिनिधि हमारे लिए फैसला नहीं लेता। आपको पता है ना, लोकसभा या राज्यसभा में बहुत सारे मिनिस्टर्स होते हैं, बहुत सारे एमपी एमएलएस होते हैं, वो लोग वहाँ पे बैठते हैं, एक टॉपिक रखा जाता है, उस पर डिस्कशन करते हैं, उस पर सभी अपने ओपिनियंस देते हैं, अपनी राय देते हैं और सबकी वोटिंग होती है वहाँ भी। जब वो वोटिंग बहुमत से वोटिंग पास हो जाती है उसके बाद ही वो बिल आगे पास होता है, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि हम अपने बहुमत से, अपनी वोटिंग राइट से अपने लिए प्रतिनिधि चुनते हैं और वो सभी प्रतिनिधि मिलकर एक साथ अपने बहुमत से कोई भी डिसीजन लेते हैं ताकि किसी का भी नुकसान ना हो सके। अब हम इसके आगे देख लेते हैं क्या बोला गया है।
वास्तव में लोकतांत्रिक फैसले का मतलब यह है कि उस फैसले में प्रभावित होने वाले सभी लोगों के साथ विचार विमर्श के बाद और उनकी स्वीकृति से फैसले लेना। यानी जो कमजोर व्यक्ति है उसका भी किसी फैसले में उतना ही महत्व होना जितना किसी शक्तिशाली व्यक्ति का, ठीक है। तो आप समझ गए इस बात को कि फैसले जब लिए जाते हैं तो सबका ओपिनियन लिया जाता है, उसमें जितने प्रतिनिधि होते हैं सबका ओपिनियन लिया जाता है और आपस में विचार किया जाता है और जब बहुमत प्राप्त होता है उसके बाद ही कोई डिसीजन लिया जाता है, ताकि हर किसी के ओपिनियन की वैल्यू होती है और हर किसी के ओपिनियन से डिसीजन लिया जाता है। यह बात सरकार या परिवार या किसी अन्य संगठन पर भी इसी प्रकार लागू होती है। चलिए अब आगे देख लेते हैं लोकतंत्र और नागरिक। लोकतंत्र और नागरिक के बीच में क्या रिश्ता है। एक आदर्श लोकतंत्र में निर्णय लेने की प्रक्रिया लोकतांत्रिक होनी चाहिए, ठीक है। एक आदर्श लोकतंत्र मतलब एक जहाँ पे लोकतंत्र प्रणाली फॉलो की जाती है वहां पर कैसा होना चाहिए, लोकतांत्रिक निर्णय होने चाहिए, ठीक है। नागरिक के तौर पर हम जो भी काम करते हैं वह भी हमारे देश के लोकतंत्र को अच्छा या खराब बनाने में मदद करता है, ठीक है। यानी कि नागरिक के तौर पे हम हम जो करते हैं वो भी हमारे देश को अच्छा या खराब बनाता है। यही लोकतंत्र की ताकत है और यही कमजोरी भी। देश का भविष्य शासकों के कामकाज से भी ज्यादा नागरिकों के कामकाज पर निर्भर है, यानी हम जो कार्य करते हैं उसी के ऊपर हमारे देश का शासन निर्भर करता है। नेक्स्ट, इस तरह की कुछ बातें ही लोकतंत्र को राजशाही, तानाशाही या एक दल की शासक व्यवस्था से अलग और बेहतर करती हैं तथा नागरिकों को अधिक सक्रिय और भागीदार बनाती हैं, ठीक है। तो इस तरह की जो चीजें होती हैं इससे क्या होता है कि किसी भी देश में लोकतंत्र सही तरीके से चलता है, उसमें तानाशाही या राजशाही नहीं होता है और नागरिकों का भी सक्रिय भागीदारी होती है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। अब हम आज के क्वेश्चंस देख लेते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस और उसके बाद मैं आपको दूंगी रिटर्न में इनके आंसर्स। लोकतंत्र में चुने हुए प्रतिनिधि कौन होते हैं? सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है, लोकतंत्र में चुने हुए प्रतिनिधि कौन होते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, लोकतंत्र में चुने हुए प्रतिनिधियों के द्वारा ही शासन क्यों होता है? लोकतंत्र में चुने हुए प्रतिनिधियों के द्वारा ही शासन क्यों होता है? हमारा तीसरा क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक तरीके से फैसले लेने की प्रक्रिया को स्पष्ट कीजिए। और हमारा लास्ट क्वेश्चन है, आपके अनुसार लोकतंत्र को बेहतर बनाने में नागरिकों को क्या योगदान, नागरिकों का क्या योगदान हो सकता है? ये है हमारे आज के चार क्वेश्चंस। और अब हम इसके बाद इसके डिस्कस करेंगे आंसर्स। आंसर्स डिस्कस करने से पहले आपसे एक सवाल जो मैंने वीडियो के शुरू में पूछा था आपसे, हम डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ चुके हैं। आपको कमेंट बॉक्स में आंसर ये बताना है कि लोकतंत्र हमारे एशिया की जो भी कंट्रीज हैं उसमें से किसी दो ऐसी कंट्रीज का नाम बताना है जहां पर लोकतांत्रिक प्रणाली फॉलो की जाती है। ऐसे दो देशों का नाम जहां लोकतांत्रिक प्रणाली फॉलो की जाती है। आ, अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आए तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए अब हम डिस्कस कर लेते हैं इसके आंसर्स। हम डिस्कस करेंगे अब हमारे आंसर्स। आंसर नंबर वन, लोकतंत्र में प्रत्येक व्यक्ति के लिए देश के प्रत्येक निर्णय में भाग लेना संभव नहीं होता, इसलिए लोकतंत्र में लोग अपना प्रतिनिधि चुनते हैं जो उनके लिए कार्य करते हैं, अर्थात लोगों की सहमति तथा बहुमत द्वारा चुना हुआ व्यक्ति जो जनता के लिए कार्य करे प्रतिनिधि कहलाता है। तो हमसे पूछा गया था प्रतिनिधि कौन होता है, तो प्रतिनिधि वो व्यक्ति होता है जो जनता के द्वारा चुना जाता है और जनता के लिए कार्य करता है। और उसे क्यों चुना जाता है? क्योंकि हम देश के प्रत्येक नागरिक देश की व्यवस्था को संभाल नहीं सकते। ठीक है, तो ये है हमारा आंसर नंबर वन। अब हम बात करते हैं आंसर नंबर टू की। लोकतंत्र में चुने हुए प्रतिनिधियों के द्वारा ही शासन इसलिए होता है क्योंकि नंबर वन, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में बहुत अधिक लोग होने के कारण सबको एक साथ बैठाकर सामूहिक फैसला कर पाना संभव नहीं हो सकता। ये बात आप समझ गए कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में सबको एक साथ बैठा के और सबके ओपिनियन लेके और कोई डिसीजन लेना आसान नहीं है। नंबर टू, अगर ऐसा प्रयास भी किया जाए तो भी हर एक नागरिक के पास हर फैसले में भाग लेने का समय, इच्छा या योग्यता का कौशल नहीं होता। यानी कि हर कोई एलिजिबल नहीं होता, हर किसी की इच्छा नहीं होती और हर किसी के पास समय नहीं होता। ठीक है, अगर आप अपना कोई भी डिसीजन आप अपनी फैमिली का लेते हो, अगर आप सोचो कि सभी लोग मिल के बैठेंगे, उस टॉपिक को डिस्कस करेंगे, तो हमेशा ऐसा नहीं हो सकता। हो सकता है आपका भाई इंटरेस्टेड ही ना हो उस टॉपिक में पार्टिसिपेट करने के लिए, हो सकता है आपके पास टाइम ही ना हो उस टॉपिक में डिस्कस करने के लिए, और हो सकता है कि कोई आपकी फैमिली में इतना छोटा बच्चा हो जो एलिजिबल ही ना हो, जिसको समझ में ही ना आए उस टॉपिक पे डिसीजन लेना। इसलिए हम कह सकते हैं कि हर व्यक्ति जो होता है वो पूरी तरीके से कैपेबल नहीं होता। ठीक है, आगे देख लेते हैं आंसर नंबर थ्री, लोकतांत्रिक तरीके से फैसले लेने का अर्थ है जन सहमति द्वारा निर्णय लेना। जन सहमति मतलब जनता की सहमति द्वारा निर्णय लेना। एक आदर्श लोकतंत्र में निर्णय लेने की प्रक्रिया लोकतांत्रिक होनी चाहिए, क्योंकि देश का भविष्य शासकों के कामकाज से भी ज्यादा नागरिकों के कामकाज पर निर्भर करता है। इस तरह लोकतंत्र में नागरिकों की भागीदारी रहती है तथा नागरिक अधिक सक्रिय रहते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये हो गया हमारा आंसर नंबर थ्री। अब हम बात करते हैं आंसर नंबर फोर की।
अगर आपको ये आंसर्स लिखने हैं तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर भी लिख सकते हैं। आंसर नंबर फोर इज लोकतंत्र को बेहतर बनाने में नागरिकों का योगदान। नागरिक कौन है? हम लोग हैं, तो हमारा क्या योगदान होना चाहिए? तो नंबर वन, प्रत्येक नागरिक को चुनाव में भाग लेना चाहिए और अपना मत जरूर देना चाहिए। मत मीन्स होता है वोट। नंबर टू, नागरिकों को अपना मत धर्म, जाति या लिंग के आधार पर नहीं वरन योग्य व्यक्ति को ही देना चाहिए। यानी हमें एक ऐसे इंसान को वोट देना चाहिए जो योग्य हो। हमें ये देखकर नहीं देना चाहिए कि ये हमारी जाति का है इसलिए हमने इसको वोट दे दिया है, या ये हमारे धर्म का है इसलिए हमने, एक कैपेबल व्यक्ति को ही हमें जिताना चाहिए। नंबर थ्री, नागरिकों को अपने मौलिक कर्तव्यों का पालन करना चाहिए तथा अपने अधिकारों का भी ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपने कर्तव्यों का पालन नहीं करेंगे तो फिर अपने अधिकारों की डिमांड कैसे कर सकते हैं, और अगर आपके अधिक, आपको अपने अधिकारों के बारे में पता ही नहीं होगा तो आपके साथ गलत हो सकता है। तो इसलिए हमें अपने कर्तव्यों का भी पालन करना चाहिए और अपने अधिकारों का भी ज्ञान होना चाहिए। अगर आपको इस टॉपिक में कोई कंफ्यूजन या डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। और मैंने वीडियो में आपसे एक क्वेश्चन पूछा है आज, मेरा सवाल फिर से मैं आपको दोहरा देती हूँ। मेरा आज का सवाल है, हमारी एशियन कंट्रीज में किसी दो ऐसी कंट्री का नाम आपको बताना है जहां पर लोकतांत्रिक प्रणाली फॉलो होती है, ठीक है। ऐसे दो देश जहां पे लोकतांत्रिक प्रणाली फॉलो होती है। आई होप सभी बच्चों को मेरे आंसर समझ में आए होंगे। थैंक यू सो मच बच्चों, बाय बाय।